हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों आज हम लोग देखेंगे मनोवैज्ञानिक का पार्ट सेकंड, ठीक है। तो पार्ट फर्स्ट में हम लोगों ने वन से लेके फिफ्टी वन तक की क्वेश्चंस को सॉल्व करा था, ठीक है, वन से लेके फिफ्टी तक की। उसमें हम लोगों ने कुछ इंपॉर्टेंट से डेफिनेशंस के बारे में देखा था, ठीक है। तो आज की वीडियो भी कुछ इस पर भी डेफिनेशंस हैं, तो जिन्होंने पहला पार्ट नहीं देखा वो ज़रूर देख लें, क्योंकि उस, उस वीडियो से खाली दो से तीन क्वेश्चन नंबर फंस सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया है, बुनियादी शिक्षण प्रतिमान के प्रतिपादक हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ग्लैमरस, ठीक है। फिर नेक्स्ट दिया गया है, शिक्षण प्रक्रिया का केंद्र बिंदु होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑप्शंस। क्या है, शिक्षण प्रक्रिया का केंद्र बिंदु क्या होता है, छात्र होता है। फिर जॉन डेवी ने शिक्षण को प्रक्रिया माना है, क्या है, त्रि त्रिध्रुवी, ठीक है। तो इसको मैंने कैसे याद करा था, त्रि तीन हो गया और ध्रुवी जो ध्रुवी जॉन डेवी है तो उसका आंसर क्या हो जाएगा, थ्री, ठीक है। तो थ्री डी से हम लोगों ने याद करा था, और टू डी के लिए क्या, मतलब कि टू ए के लिए जो दु दुई है ये ध्रुव ध्रुवी है, तो उसको लिए क्या क्या याद करा था, दो टू ए, ठीक है, तो टू एडम्स। फिर आगे देखते हैं क्वेश्चन फिफ्टी फोर नंबर, अभिवृद्धि से अभिप्राय शरीर और उसके अंगों के भार एवं आकार में वृद्धि होने से है, जिसका मापन किया जा सकता है या मत किसका है, तो इसका आंसर हो जाएगा सोरेनसन, ठीक है। फिर है, इस पे देखिए क्या इंपॉर्टेंट है, अभिप्राय अभिवृद्धि से अभिप्राय शरीर और उसके अंग के भार एवं आकार में वृद्धि, तो क्या हो जाएगा, किसका भार और आकार में वृद्धि, शरीर और उसके आ, आ, अंगों के भार एवं आकार में वृद्धि होने से मापन किया जा सकता है। तो इतना देखिए याद रखना, शरीर के अंगों का भार के मापन का, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सोरेनसन। फिर इसके बाद है विकास प्राणी और उसके पर्यावरण की अंतःक्रिया का परिणाम है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, स्किनर, ठीक है। तो इस पे क्या है, विकास प्राणी और उसके पर्यावरण का अंतःक्रिया। फिर है वंशानुक्रम माता पिता, वंशानुक्रम माता पिता से संतान को प्राप्त होने वाले होने वाले गुणों का नाम है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, रूथ <clears throat> Benedict. फिर नेक्स्ट है माता पिता की शारीरिक एवं मानसिक विशेषताओं का संतान में हस्तांतरण होना वंशानुक्रम है, यह कथन किसका है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, जेम्स डेवर का, ठीक है। तो इस पे क्या कर, इस पे आप लोग बोल सकते हैं जो भी माता पिता के कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ जो व्यवहार टाइप में है तो वो उसी में आ जाएगा, ठीक है। तो माता पिता की शारीरिक एवं मानसिक विशेषताओं का संतानों में हस्तांतर होना वंशानुक्रम है। तो वंशानुक्रम से आप लोग याद कर सकते हैं जेम्स डेवर। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर 58 है, इस पे दिया गया संयुक्त कोश में वंश सूत्रों की संख्या होती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 23 23। क्या है 23 23, मतलब कि या 23 जोड़े। फिर इसके बाद क्वेश्चन है 59, वंशानुक्रम का वाहक होता है या होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा कोश। विकास का सिद्धांत होता है, तो इसका आंसर उपयुक्त सभी है। बीज कोश की निरंतरता का सिद्धांत है, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का सिद्धांत है, वंशानुक्रम से एवं से वातावरण की अंतःक्रिया का सिद्धांत है। फिर है विकास की अवस्था होती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 4। विकास की कितनी अवस्थाएं हैं, तो 4 अवस्थाएं हैं, तो इसे मान सकते हैं विकास के कितने लड़के हैं, 4 लड़के हैं, ठीक है। फिर है शैशवावस्था का काल माना जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा जन्म से लेके 6 वर्ष तक की, ठीक। फिर है मनुष्य को जो कुछ बनना होता है वह 4 या 5 वर्ष की आयु में बन स-, बन जाता है, या कथन किसका है, तो फ्रॉड का है। तो देखिए इस पे क्या इंपॉर्टेंट होगा, 4 या 5 वर्ष की आयु में बन जाता है, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, फ्रॉड हो जाएगा, फ्राइड है। फिर क्वेश्चन नंबर 64 में दिया गया जीवन के पहले 2 वर्षों में बालक अपने भावी जीवन का सिरा सिला सिलायंस करता है, यह कथन किसका है, तो इसका हो जाएगा स्टैंग्स, ठीक है। फिर बीस शताब्दी, बीसवीं शताब्दी को बालक की शताब्दी किसने कहा है, तो इसका है क्रो एंड क्रो ने, कौए एंड कौए, सॉरी क्रो एंड क्रो, वो इंग्लिश में हिंदी में होता है। और तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बालक की शताब्दी, ठीक है। बालक की शताब्दी किसने कहा है, क्रो एंड क्रो ने बोला है। फिर है किसने कहा बालक प्रथम 6 वर्षों में बाद के 12 वर्षों में दुगना सीख सकता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन है गैसल, ठीक है। तो गैसल, गैसल दिया गया है, तो इस पे आप लोग ऐसे मान सकते हैं 6 वर्षों में जो गैस के दाम है 12 वर्ष हो गया तो जस्ट डबल हुआ, तो ऐसे भी मान सकते हैं कि 6 वर्ष मतलब कि जो गैस के दाम है पहले से कंपैरिजन डबल हो गया है, ठीक है। तो ऐसे कंपेयर करेंगे तो ज़्यादा इजी तरीके से मेरे ख्याल से याद रहेगा, क्योंकि हर एक डेफिनेशन में आप लोगों को कुछ ना कुछ ऐसा करना पड़ेगा जिससे कि याद रहे, क्योंकि एग्जाम टाइम में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होगी, क्योंकि कुछ कुछ वर्ड्स भी काफ़ी सेम है इस पर, ठीक है। तो गैसल का याद रहेगा, जस्ट डबल इस पर हो रहा है, देखिए 6 से 12 हो रहा है तो मतलब कि जस्ट डबल वर्ष हो रहा है। तो गैस के दाम, तो गैसल दिया गया तो गैस के दाम आप लोग कर सकते हैं कि गैस के दाम जो है पिछले के कंपैरिजन जस्ट डबल हो गए हैं, ठीक है।
फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर 67 है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट है, केवल शक्तिशालियों की ही प्रकृति रक्षा करती है, यह कथन किसका है? तो ये हो जाएगा डार्विन का। फिर है मेंडलवाद के प्रतिपादक मेंडल कहाँ के निवासी हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा चेकोस, चेकोस्लोवाकिया के, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर 69 है, निम्न में से कौन से कथन सत्य हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन से सारे सत्य हैं। एडवर्ड वंश का अध्ययन से डॉक्टर विनशिप ने किया। काकीवाद परिवार, देखिए इंपॉर्टेंट है ये भी, एडवर्ड वंश, काकीवाद परिवार और ज्यूक वंश। तो एडवर्ड वंश का हो जाएगा डॉक्टर विनशिप और काकीवाद का हो जाएगा डॉक्टर गोलार्ड और ज्यूक वंश का हो जाएगा डल, डग डेल और स्टू, स्टबुक, स्टबुक। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 70 नंबर है, इस पे दिया गया है वातावरण उन सबको कहते हैं जो किसी वस्तु को चारों ओर से घेरे रहती है और उस पर प्रत्यक्ष प्रभाव डालते हैं। यह परिभाषा किसकी है? तो ये उसका आंसर हो जाएगा पी जिसबर्ट की, ठीक है। तो इस पे क्या हो जाएगा, क्या इंपॉर्टेंट है इस पे, वातावरण के चारों ओर से मतलब वस्तु को चारों ओर से घेरे रहती है, उस पर प्रत्यक्ष प्रभाव डालती है, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, जिसबर्ट, जिस और बट। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 71 नंबर है, और व्यक्ति का वातावरण उन सभी उत्तेजनाओं का योग है जिसको वह जन्म से मृत्यु तक ग्रहण करता है। यह कथन किसका है? तो इसका आंसर है बोरिंग, लैंग, लैंगफील्ड व वेल्स। जन्म से मृत्यु तक ग्रहण करता है, क्या ग्रहण करता है? व्यक्ति का वातावरण उन सभी उत्तेजनाओं का योग है, ठीक है। तो उत्तेजनाओं का योग है जो व्यक्ति से जन्म से लेकर मृत्यु तक की ग्रहण करता है। फिर है मुझे नवजात शिशु दे दो, मैं डॉक्टर, वकील, चोर या जो चाहे चाहूँ बना सकता हूँ। यह कथन, अब ये बताइए ये कथन किसका है? तो इसका आंसर हो जाएगा वॉटसन का, ठीक है। कोई भी चीज़ दे दो मैं उसको वो बना दूंगा, वॉटसन का कथन है ये, कोई भी बालक दे दो। फिर है जन्म से, जन्म के समय बालक का मस्तिष्क एक कोरी प्लेट के समान होता है जिस पर कुछ भी लिखा जा सकता है, किसका है? तो इसका आंसर हो जाएगा जॉन लॉक, ठीक है। कोरी प्लेट, कोरी प्लेट याद रखिएगा, मस्तिष्क कैसा होता है, कोरी प्लेट के समान होता है जिस पे कुछ भी लिखा जा सकता है। तो किसने, किसने बोला है? जॉन लॉक ने बोला है, ठीक है। लॉक कर देंगे तो कुछ भी लिख लेंगे। फिर इसके बाद 74 नंबर है, बुद्धि के विकास में वंशानुक्रम का प्रभाव 80% और वातावरण का प्रभाव 20% होता है। यह निष्कर्ष किसका है? तो आंसर हो जाएगा कुमारी बक्स का। क्या दिया गया है, 80% या 20%? 80% प्रभाव किसका है? वातावरण का है, और वंशानुक्रम का क्या हो जाएगा, सॉरी 80% जो है प्रतिशत वो वंशानुक्रम का है और 20% वातावरण का है, ठीक है। तो ये किसने बोला है? कुमारी बक्स ने बोला है। फिर इसके बाद है व्यक्ति वंशानुक्रम और वातावरण का योगदान नहीं वरन दोनों तत्वों का गुणनफल है। तो ये किसने बोला है? इसका आंसर हो जाएगा वुडवर्थ और मारिक, मारिक वस, ठीक है।
अब ये वाला भी इंपॉर्टेंट, मानव मानव विकास की प्रथम अवस्था है कि, तो क्या हो जाएगी? शैशवावस्था है। फिर नेक्स्ट है क्वेश्चन, मूल प्रवृत्ति क्रिया करने का करने का, का बिना सीखा हुआ स्वरूप है, यह परिभाषा किसकी है? वुडवर्थ की है। तो इस पे क्या बोला गया? मूल प्रवृत्ति क्रिया जो होती है सीखा हुआ, बिना सीखा हुआ स्वरूप है, किसने बोला है? वुडवर्थ ने बोला। फिर है मूल प्रवृत्तियों की विशेषताएं होती हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, मूल प्रवृत्तियां जन्मजात से होती हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये भी। मूल प्रवृत्तियां सह प्रयोजन होती है और मूल प्रवृत्तियों के साथ एक संवेग आवश्यक जुड़ा होता है, अवश्य जुड़ा होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 78 है, सॉरी 79 है, मूल प्रवृत्तियां चरित्र का निर्माण करने के लिए कच्ची सामग्री है। शिक्षण को अपने सभी सब कार्यों में उनके प्रति ध्यान देना आवश्यक है, यह कथन किसका है? तो इस ये आंसर हो जाएगा रॉस का है, ठीक है। मूल प्रवृत्तियां क्या? चरित्र का निर्माण है, तो इससे आप लोग याद कर सकते हैं जो मूल प्रवृत्तियां क्या हैं, चरित्र का निर्माण है और निर्माण करने के लिए कच्ची सामग्री है। तो इतना जब याद रहेगा तो आप लोग कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं तो हिंट तो मिल ही जाएगा कि तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, रॉस हो जाएगा, ठीक है। फिर है किस विधि द्वारा मूल प्रवृत्तियों में परिवर्तन लाया जा सकता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ये सभी, नोट डाउन कर लीजिएगा ये भी, दमन, विलयन और मर्गांतरीकरण, और फिर नेक्स्ट तीसरा नंबर है शोषण उन्नयन। फिर आगे देखते हैं, मैकडूगल ने मूल प्रवृत्तियों के वर्गीकरण में कितने मूल प्रवृत्तियों की सूची दी है, तो इसका आंसर हो जाएगा 14, ठीक है। मैकडूगल से मूल प्रवृत्तियों में कितने वर्गीकरण की सूची दी है, 14। फिर है परिपक्वता का तात्पर्य है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शंस, दोनों हो जाएंगे इसके आंसर, सॉरी आंसर। व्यक्ति के आंतरिक अंग, अंगों का प्रौढ़ होना तथा उन गुणों का विकसित होना जो वंश परंपरा से प्राप्त होते हैं। विकास की उस निश्चित आवश्यक जो अवस्था है जिसमें वे कार्य करने के योग्य हो जाते हैं जो वे इस अवस्था से पूर्व नहीं कर सकते हैं, तो इसका आंसर क्या है, दोनों है। फिर है विकास के कितने आधार हैं, अब देखिए यहाँ पे आधार पूछा गया तो कितना हो जाएगा, सी ऑप्शन से दो हैं, ठीक है। अभी हमने पीछे चार पढ़ा था, वो मूल प्रवृत्तियां थी। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर 84 है, विकास को प्रभावित करने वाला कारक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ये सभी। तो बुद्धि भी है, यौन भी है, अंतः जो अंतःस्राव ग्रंथियां हैं वो भी है, प्रजातिवाद संस्कृति भी है, पौष्टिक भोजन और, और क्या है, रोग एवं रोग तथा चोट भी है, ठीक है। फिर वैलेंटाइन ने किस काल को सीखने का आदर्श काल बोला है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, शैशवावस्था, ठीक है। तो वैलेंटाइन क्या है, सीखने का आदर्श किसने बोला है, तो इसका आंसर है वैलेंटाइन।
फिर है क्वेश्चन नंबर 86 है, शैशवावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषताएं क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा मूल प्रवृत्त्यात्मक व्यवहार। ठीक है, क्योंकि बच्चा क्या है, जैसा व्यवहार आप लोग करेंगे वैसे ही वो भी करेगा। तो तभी बोला जाता है कि बच्चों के साथ अच्छा व्यवहार करें जिससे कि वो अच्छी अच्छी आदतें व्यवहार करना सीखे। ठीक है, फिर है बालक का निर्माणकारी काल बाल्यावस्था, बाल्यावस्था को किन नामों से जाना जाता है? तो आंसर हो जाएगा डी, ये समी। प्रारंभिक विद्यालय की आयु, समूह की आयु और चुस्ती की आयु और गंदी आयु। फिर है विकास के काल को जीवन का अनोखा काल कहा गया है। विकास के काल को जीवन का अनोखा काल, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बाल्यावस्था। फिर क्वेश्चन नंबर 89 है, इस पे बोला गया शैशवावस्था में शारीरिक विकास की विशेषताएं हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन से उपयुक्त सभी। ठीक है, तो आप लोग ये वाला पढ़ लीजिएगा। फिर नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 90, इस पे दिया गया है जन्म के समय शिशु की हड्डियों की संख्या होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा 270। ठीक है, शिशु की हड्डियों की संख्या होती है 270। फिर इसके बाद दिया गया है जन्म के समय शिशु के हृदय की धड़कन, अब ये देखिए इंपॉर्टेंट है ये भी, एक मिनट में जो होती है जन्म के समय, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 140। ठीक है, और नॉर्मल इसे 75, 72 होती है। और फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर 92 है, इसमें बोला गया है बालक के हाथ पैर और उसके नेत्र उसके प्रारंभिक शिक्षक हैं। ठीक है, यह कथन किसका है? तो आंसर हो जाएगा रूसो का। हाथ पैर और उसके नेत्र प्रारंभिक शिक्षक हैं, किसने बोला है? रूसो ने बोला है। फिर है बाल्यावस्था में शिशु की हड्डियों की संख्या होती है, तो आंसर हो जाएगा 350। फिर है किशोरावस्था के अंत किशोरावस्था के अंत तक हृदय की धड़कन से एक मिनट में होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा 85। फिर इसके बाद है किशोरावस्था विकास की कौन सी अवस्था होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा तृतीय अवस्था। और फिर है किशोरावस्था को महान परेशानी और तनाव, तूफान और संघर्ष की अवस्था कहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा स्टेन एंड हॉल ने। ठीक है, फिर है एडोलसेंस शब्द लैटिन भाषा की एडोल्स के क्रिया से बना है, जिसका तात्पर्य है, तो इसका आंसर हो जाएगा परिपक्वता की ओर बढ़ना। ठीक है, बी ऑप्शंस। 11 या 12 वर्ष की आयु में बालक की नसों में ज्वार उठना आरंभ हो जाता है, इसे किशोरावस्था के नाम से पुकारा जाता है। तो यह किसने बोला है? तो हेडो कमेटी रिपोर्ट ने बोला ये। ठीक है, हेडो कमेटी रिपोर्ट ने।
फिर क्वेश्चन नंबर 99 है, इस पे बोला गया है किशोरावस्था प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में वह काल है जो बाल्यावस्था के अंत में प्रारंभ होता है और प्रौढ़ावस्था के प्रारंभ में समाप्त होता है। यह कथन किसका है? तो ये है ब्लेयर्स, जोन्स तथा सिम्पसन का। फिर है एडोलसेंस नामक पुस्तक किसकी रचना है? तो आंसर हो जाएगा स्टेनले हॉल की, ठीक है। एडोलसेंस नामक पुस्तक इंपॉर्टेंट है। डेफिनेशन देखिए, हम पहले ही बोला कि डेफिनेशन से जितनी भी हैं वो इंपॉर्टेंट है और प्लस बुक्स, ठीक है। फिर इसके बाद अगर ईयर्स हैं, कुछ इंपॉर्टेंट ईयर्स है तो वो भी याद कर लीजिएगा। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर 101 है, इससे बोला गया है किशोर या किशोरी में शारीरिक एवं मानसिक परिवर्तन होते हैं, ठीक है। ये पता ही है सबको, शारीरिक एवं मानसिक परिवर्तन होते हैं, वे एकदम छलांग मारकर आते हैं। तो यह कथन किसका है? स्टेनले हॉल का है, ठीक है। तो आप लोग या तो ऐसा करिएगा, स्टेनले हॉल के देखिए काफ़ी क्वेश्चंस हैं तो इसको एक जगह नोट डाउन कर लीजिएगा, फिर इसके बाद बहुत जल्दी याद हो जाएंगे आप लोग। फिर इसके बाद दिया गया है क्वेश्चन नंबर 102, किशोरावस्था की विशेषताओं को सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाला एक शब्द है परिवर्तन, ठीक है। तो याद रखिएगा परिवर्तन या परिवर्तन शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक होता है। किसने बोला है? तो इसका आंसर हो जाएगा विंग व हंट ने, ठीक है। तो आज हम लोगों ने करे हैं क्वेश्चन नंबर्स 51 से लेके 102, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे, क्योंकि आप लोगों ने खुद ही देख लिए होंगे कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। और ये इंपॉर्टेंट के साथ साथ जब एग्ज़ाम हॉल में आप लोग बैठेंगे कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा होगी, ठीक है। तो कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हर एक डेफिनेशंस को किसी ऐसी तरीके से याद करिए, या तो उसका वर्ड उठा के याद रखिए या कुछ ऐसा बनाइए कि एग्जामिनेशन हॉल में आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो फिर से बता दे रहे हैं कि डेफिनेशंस इंपॉर्टेंट है। डेफिनेशंस की आप लोग ये वाली वीडियो पार्ट जो फर्स्ट है वो देख लीजिएगा और सेकंड, ये दोनों वीडियो इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो इससे आप लोग को अप्रॉक्स, अप्रॉक्स बता रहे हैं कम से कम 5 नंबर का फंसेगा, क्योंकि डेफिनेशन से इन्हीं में सबसे ज़्यादा डेफिनेशन हैं और सबसे ज़्यादा होने के साथ साथ कन्फ्यूज़न भी इसी में सबसे ज़्यादा है, ठीक है। आगे के जो चैप्टर्स हैं उन पे डेफिनेशंस हैं बट जल्दी याद हो जाएंगी वो, ठीक है। तो आज हम लोग इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के साथ मिलेंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।